आज मैं आप सबको एक ऐसे व्यक्ति के बारे में बताऊँगी जिन्होंने हमारे भारत का नाम न केवल एक या दो देशों में, बल्कि पूरे विश्व में प्रसिद्ध किया है। कौन नहीं जानता इन व्यक्ति को? एक ऐसे व्यक्ति जिन्होंने बचपन से ही अपनी जिम्मेदारियों को पहचाना और अपने माता पिता की मदद करी और बाद में अपना खुद का चाय का स्टॉल चलाया। मात्र आठ साल की उम्र में वे आरएसएस से जुड़े। ग्रेजुएट होने के बाद उन्होंने अपना घर छोड़ दिया। उन्नीस में वे बीजेपी से जुड़े और 2001 तक पार्टी पदानुक्रम के भीतर कई पदों पर कार्य किया, जहाँ से वो धीरे धीरे भाजपा में सचिव के पद पर पहुँचे। 2001 में इन्हें गुजरात के मुख्यमंत्री के पद पर नियुक्त किया गया। मुख्यमंत्री के तौर पर उनकी नीतियों की आर्थिक विकास को प्रोत्साहित करने के लिए श्रेय भी दिया गया। वह गुजरात राज्य के चौदहवें मुख्यमंत्री रहे। उनकी कड़ी मेहनत के कारण गुजरात की जनता ने लगातार चार बार उन्हें मुख्यमंत्री चुना। क्या आप लोग जानते हैं, हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी को विकास पुरुष के नाम से भी जाना जाता है और टाइम पत्रिका ने मोदी जी को पर्सन ऑफ the year 2013 के 42 उम्मीदवारों की सूची में भी शामिल किया। अटल बिहारी वाजपेयी जी की तरह हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी भी एक राजनेता और कवि भी हैं। सन 2014 में भारतीय जनता पार्टी ने लोकसभा चुनाव लड़ा और दो सौ बयासी यानी 282 सीटें जीतकर अभूतपूर्व सफलता प्राप्त की। यह वही अनमोल सन है जब पूरे देश को अनमोल रत्न मिला माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी के रूप में। उन्होंने अफसरशाही में कई सुधार किए तथा योजना आयोग को हटाकर नीति आयोग का गठन किया। सन 2019 में दोबारा वे भारी संख्या से जीतकर प्रधानमंत्री बने और इस साल जम्मू और कश्मीर की विशेष राज्य का दर्जा को रद्द कर दिया। उनकी सरकार ने नागरिकता अधिनियम यानी सिटीजन अमेंडमेंट एक्ट 2019 भी पेश किया, जिसके कारण कई व्यापक विरोध प्रदर्शन भी हुए। ऐसी कई उपलब्धियाँ हैं जिन्होंने भारत की तस्वीर बदल दी, जैसे जम्मू कश्मीर से 370 हटाया, नागरिकता अधिनियम, अयोध्या विवाद का अंत, तीन तलाक खत्म, स्वच्छता अभियान, परीक्षा पर चर्चा और आतंकवाद पर जीरो टॉलरेंस और भी बहुत कुछ। क्या हमें इससे बेहतर प्रधानमंत्री मिल सकते हैं जो 70 वर्ष के होने के बावजूद भी इतने एक्टिव हों, इतने ही सही निर्णय लें? मुझे तो नहीं लगता। क्या आपको लगता है? कोविड जैसी कठिन परिस्थितियों में भी उन्होंने अपना और देशवासियों का संयम नहीं खोने दिया। वे लगातार अपने देशवासियों के संपर्क में रहे और उनका मनोबल बढ़ाते रहे। मोदी जी के नेतृत्व में आज वैक्सीन का प्रोडक्शन और वितरण ऊंचाइयाँ छू रहा है।
हम आशा करते हैं कि इसी प्रकार वे हम सभी देशवासियों का साथ देते रहें। भारत माता की जय।